वर्ष 2013 में जब नरेनर मोदी गुजरात के मुख्य मंत्री थे तब से काशी की मुसलिम महिलाएं मुसलिम महिला फाउंडेशन की नाशनल सदर नाजनीन अंसारी के नेतरत में मोदी को राखी बना कर भेज रही अब ये परंपरा में शामिल हो गया मुसलिम महिलाओं ने गीतों के साथ मोदी, ट्रम्प और इंद्रेश राखी बनाए राश्ट्य स्वयम सेवक संग के अखिल भारतिय कारेकारणी सदस्य इंद्रेश कुमार ने कैथल से ऑनलाइन मोदी राखी का उध घाटन किया अब ये पर नाजनीर अंसारी, नेशनल सदर मुसलिम महिला फाउंडेशन आज किस तरह की राखी आप लोगों ने बनाया, किसको भेजेंगी? आज हम लोगों ने अपने प्रधान मंतरी इंद्रेश जी के लिए राखी बनाए अमेरिका के राष्टपती डोनाल टरम के लिए राखी बनाए भगवाण शराम के नाम की राखी बनाए और अपनी गुरु आदर्नी इंद्रेश जी के लिए राखी बनाए हम प्रधान मंतरी इंद्रेश जी को सन 2013 से लगातार राखी बेजते आ रहे हैं उस समय हम लोगों ने प्रधान मंतरी जी को राखी बेज करके और पत्र लिख करके बनारे से चुनाओ लड़ने का निमंत्रण भेजा था तब से लेकर के अब तक हम उन्हें लगातार राखियां भेजते आ रहे हैं उन्हें पिता की तरा एक अबिभावग की तरा एक बड़े भाई की तरा मुस्लिम महिलाओं के सर पर हाथ रखा और उनके लिए एक जो दंस चला आ रहा था एक लंबे समय से उक गुरिती चली आ रहे थी उस गुरिती का खात्मा किया तीन तलाग का खात्मा किया, उसके लिए कड़ा कानून बनाया, उसको रुतिक आंथ करके बहनों को एक संडरक्षर प्रदान किया इन राखियों को बनाने का मकसद चीन की बाजार से भी मुकाबला करना है इन महिलाओं का कहना है कि चीनी राखियों का विकल्प होगी ये राखियां इन सारे राखियों का सरोकार करते हैं ताकि हमारे देश से चीनी समानों का भहिसकार हो सके चीन हमारे देश के सानिकों के खून से सनी हुई राखियां हमारे भाईयों के कलाईयों पर न सजे इसलिए हम लोग ये सारी राखियां बना रहे हैं राखी का देओहार वैसे तो भाई बहन के स्नेह का प्रतीक है लेकिन रक्षा सूत्र का संबंद बहनों के साथ-साथ देश की रक्षा से भी है मुसलिम महिलाओं ने मोधी के साथ-साथ चीन के मसले पर भारत का खुल कर साथ देने वाले अमेरीकी राश्पती डुनाल्ड ट्रम्प सामाजिक नेता इंद्रेश कुमार के नाम की राखी भी बनाई और भारतिय डाक से उनको भेजा वारानसी से शिवम गुपता की रपोर्ट